हेलो वीडिवान वेलकम चुआ यूटीब चैनल तर सजेसिंग आज की वीडियों हम पढ़ेंगे अपना लेसन नमबर 23 जिसका टॉपिक है काइनेटिक चेंग सुआए शुरू करते हैं किनेटिक चेंग को हम कायनेटिक चेंग बहुता है यह वह इसी बात हम और नं रूल बड़ी सिम्पल सी बात हमको कहता है खिए ब्री बॉरी पार्ट्स connects to all the other body parts कहने का मतलब इस rule के हिसाब से हमारी body के अंदर एक ऐसी chain होती है या एक ऐसी energy होती है जो हमारे एक body part को हमारे body के बाकी सभी body parts से connect करती है और जो हमारी body के अलग-अलग parts हैं, अलग-अलग systems हैं या सब मिलकर हमारी body के अंदर पूरा एक complete system बनाते हैं जो आपस में connected रहता है, so या chain जो हमारी पूरी body को connect करती है इसी connection को हम kinetic chain बोलते हैं, for example जो हमारी bones है ये joint की मदब से एक दूसरे से connected हैं और इस तरह का connection हमारे पूरे body में होता है, so इस तरह का connection एक link बनाता है, एक chain बनाता है तो दूसरी जो joint है, दूसरा जो connection है वह भी थोड़ा सा bent होता है so body में हमारे इस तरह के connection को हम kinetic chain बोलते हैं for example जैसे मैं जब abduction perform करता हूं, तो क्या करता हूं मैं मैं अपना सिफ shoulder joint मूव कर रहा हूं, लेकिन क्या होगा, जब मैंने हाथ उठाया और मैंने जब हाथ फ्री रखा, तो हमारे ये elbow joint अराम से move कर सकता है और ये wrist joint move कर सकता है, तो हमने क्या move किया था सिफ अपना shoulder joint लेकिन shoulder joint move होने कारण, हमारा elbow joint, wrist joint भी move कर रहा है so ये movement इसलिए हो पा रहा है, क्योंकि हमारे body के kinetic chain के हिसाब से, ये joint आपस में connected है so एक joint के movement कर रहा है, दूसरा joint move कर रहा है, let's take an example of an exercise for example अगर हम shoulder double press मार रहे हैं, तो क्या होता है, जब हम shoulder double press मार रहे हैं तो हम अपना से shoulder joint move करते हैं, लेकिन क्या होता है, automatically हमारा elbow joint move करता है इस exercise के दरान, क्योंकि या एक motion को follow कर रहा है, और ये इसलिए move करता है, क्योंकि ये दोनों joint हमारे body के kinetic chain system से connected है so जब एक joint move कर रहा है, तो weight को, उस motion को support करने के लिए, दूसरा joint automatically उस action को follow करता है, move करता है I hope आपको kinetic chain क्या होती है, अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, इस चीज का हम भी प्योग करेंगे जब हम exercise classification पढ़ेंगे exercise classification में बहुत सारी चीज़े हैं, जैसे कि open chain, close chain, isolateral, isotonic, compound, isolation, ये सारी चीज़े के बारे हम detail में बात करेंगे जिसके मद से आप किसी exercise को analyze कर सकते हैं, उसके बारे में और अची तरह से समझ सकते हैं और ये सारी great information आप से miss ना हूँ, उसके लिए मेरे चैनल को subscribe कर लिजे and hit the bell icon ताकि इसी तरह की classified information आपको हमेशा मिलती रहे और वीडियो के लास में आपको पता ही क्या करना है, वीडियो पे like, comment जरू करें और उस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें ताकि ये देश के हर कोने तक बहुत सके थांक्स वाचिंग, stay healthy, stay fit बाई, जाहें